Hello everyone, how are you? Welcome to smart study. मेरा नाम है ज्योति और आज मैं डिस्कस करने जा रही हूँ ENGLISH LITERATURE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का पार्ट थर्ड। चलिए जी, आज का पार्ट थर्ड हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जी, हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। हमारा पहला क्वेश्चन बताता है, when Luigi Pirandello six character in search of an author opens the audience finds the producer attempting to stage a play, what is the title of this play? Means क्या कहना चाह रहा है, जो लुइगी पिरांडेलो थे, जो हमारे राइटर हैं, उनका एक वर्क है six character in search of an author. ये इस नोवेल में क्या होता है, जो एक प्रोड्यूसर होता है, एक डायरेक्टर होता है, मीन्स स्टोरी की बात है ये, उसमें एक डायरेक्टर होता है, अपना प्ले मतलब प्ले के लिए रिहर्सल कर, कर रहा होता है। उस टाइम क्या होता है, ये सिक्स करेक्टर आ जाते हैं जी, सिक्स करेक्टर आ जाते हैं और ये अपनी स्टोरी बता, बताने की कोशिश करते हैं प्रोड्यूसर को, ठीक है। मीन्स जो प्रोड्यूसर होता है वो कौन सा प्ले परफॉर्म करने के लिए तैयारी कर रहा होता है, ठीक है जी। चलिए हम पहले इसके बारे में कुछ देख लेते हैं हल्का सा। देखिए जी, हमारा क्या है ये six, six character in search of author, ठीक है जी। ये पब्लिश हुआ है 1921 में और रिटन बाय, जैसा कि हम देख ही चुके हैं, रिटन बाय लुइगी पिरांडेलो। और इसमें इसके ये करेक्टर हैं जी, देखिए कितने ह्यूमरस करेक्टर हैं। एक ही ना ये meta theatric, meta theatre theatrical play है। मीन्स मेटा थिएट्रिकल प्ले क्या होते हैं, जिसमें ऑडियंस को पता होता है कि जो ये प्ले है हमारा प्ले है, इसमें जो करेक्टर है वो ओरिजिनल नहीं है, मीन्स वो उससे इमोशनली अटैच नहीं होते। ज-, जैसे कि मैं बात करूँ सलील लखवी या असाइड, उसमें क्या होता है, जैसा हमने मूवीज में देखा होगा, क्या होता है, एक करेक्टर होता है वो जो स्टोरी बताता है और जैसे पूरी मूवी को पीछे करके और आगे आके बताता है कि अब इसमें आगे ये होने वाला है या इसने ये बोला था, इस टाइप से बातें करता है, ठीक है। मीन्स वहाँ पे जो ऑडियंस है इमोशनली अटैच नहीं हो पाती, उनको पता होता है मैं मूवी देख रही हूँ, बस बात खत्म, मैं या मैं प्ले देख रहा हूँ, इतना ही। तो इसमें क्या होता है, एक डायरेक्टर होता है जिसकी हम बात कर चुके हैं, जो प्ले कंडक्ट करने वाला था अपने एक्टर्स के साथ, लेकिन क्या होता है तभी एक्टर्स आ जाते हैं और इसमें करेक्टर का नाम भी ऐसे ही है। वो कौन थे एक्टर्स, थ्री सिक्स एक्टर्स थे और उनमें क्या क्या नाम है, टेक्नीशियन थे जी, और फादर है एक उनमें, एक मदर है, एक स्टेप डॉटर है, सन है और बॉय, एक बॉय है और एक चाइल्ड है, ये अलग अलग हैं जी, ठीक है। क्या होता है, ये अपनी, जब ये प्रोड्यूसर अपनी स्टेज प्ले कर रहा होता है, ये बताते हैं, ये एक्टर्स बत-, इसको अपनी स्टोरी बताने की कोशिश करते हैं और बताते हैं कि कैसे कैसे हमारा प्ले अधूरा छोड़ दिया जो अथर थे उन्होंने, तो आप इसको कंप्लीट करिए कैसे भी करके। तो ये अपनी स्टोरी बताते हैं, जैसे हमारा प्ले चल रहा होता है, जो फादर और मदर है ना, जो एक करेक्टर है यहाँ पे, फादर और मदर है, इनका एक सन होता है, लेकिन क्या होता है बाद में मदर अपने इसको छोड़ के चली जाती है और दूसरी मैरिज कर लेती है। वहाँ पे इसके तीन बच्चे होते हैं, एक स्टेप डॉटर, सन और चाइल्ड, ठीक है। इस टाइप से स्टोरी होती है जी। और फिर ऐसे ही चलती रहती है। और बाद में क्या होता है, एट the end ये ये जो फादर है ये चाहता है कि मैं कि मेरे सारे बच्चे मेरे साथ रहें, लेकिन जो ये जो पहला बेटा होता है जिसकी मदर इसको छोड़ के, वो बोलता है नहीं मैं इकट्ठा नहीं रहना चाहता। तो क्या करता है ये जो जो ये चाइल्ड है और जो सन है लास्ट में ये इनकी डेथ हो जाती है। इस टाइप से स्टोरी है जी, इसको पढ़ लेना, ये मस्ट रीड प्ले है, ठीक है। और एक टर्म हमने देखी है, इसका जो है ना एब्सर्डिज्म है जी। ये एब्सर्डिज्म क्या होता है, मीन्स मीनिंगलेस होना। ये थिएटर ऑफ एब्सर्ड हम डिस्कस कर चुके हैं पहले भी अपनी वीडियो में कई बारी। मीनिंगलेस होना, नथिंगनेस मीन्स आदमी आदमी जब ये सोचने लगे कि आ, मैं दुनिया में क्यों आया हूँ, मेरा कोई पर्पज है या नहीं, इस टाइप से होता है। इसमें भी ऐसा ही है, इनका ये पर्पजलेस है, इनमें कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। और सेटिंग कहाँ पे है जिनकी एक, एक थिएटर में है, ठीक है। जो मैंने समरी बताई उसे आप समझ ही चुके होंगे। तो सेटिंग कहाँ पे होगी, थिएटर में होगी। और एब्सर्डिज्म पे मैं अलग से वीडियो बनाने जा रही हूँ, अगर आपको ज़रूरत है तो उस पर प्लीज़ कमेंट कीजिए, ठीक है जी। चलिए हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए जी हमारा क्वेश्चन, तो इसमें आंसर बनेगा जी हमारा क्या, रूल्स ऑफ गेम। कौन सा प्ले मतलब जो प्रोड्यूसर था कौन सा प्ले के लिए स्टेज लगाई हुई थी उसने, रूल्स ऑफ गेम्स। चलिए जी हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। देखिए जी हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, which Canterbury pilgrim carries a brooch inscribed with the Latin words meaning love conquers all. Means ये बताना चाह रहा है कौन से इसमें जो कैंटरबरी टेल्स है जियोफ्री चौसर का एक वर्क है, इसमें जो पिलग्रिम होता है वो इसमें बता, चलो मैं एक बारी बता देती हूँ फुल स्टोरी इसकी क्या है कैसे है। देखिए जी यहाँ कैंटरबरी टेल्स किसकी वर्क है जी, ये कैंटरबरी टेल्स है जोफ्री चौसर, जोफ्री चौसर का वर्क है। और इसमें थर्टी वन करेक्टर्स होते हैं। और करेक्टर्स सबसे पहले देख लेते हैं ग्रुप ऑफ पीपल होता है ये कहाँ पे, तो ये ग्रुप ऑफ पीपल होता है और ये पिलग्रिमेज पे जा रहे हैं, मीन्स एक धार्मिक यात्रा पे जा रहे हैं, इकट्ठे जा, जाना पसंद करते हैं। और कहाँ पे जा रहे हैं, ये जा रहे हैं कैंटरबरी टेल्स में। और वहाँ पे जो थॉमस ए बैकेट है उसकी शीरिन है, ठीक है, वहाँ पे जा रहे हैं। रास्ते में क्या होता है, ये एक उसमें सराय में रुक जाते हैं इकट्ठे। और वहाँ पे जो होस्ट होता है हैरी बेले, वो बोलता है हम जैसे यात्रा कर रहे हैं तो हर हर करेक्टर दो स्टोरी बताएगा, हर करेक्टर जाते टाइम दो और आते टाइम दो, मीन्स एक करेक्टर चार स्टोरी बताएगा। प्लानिंग कितनी करी थी इन्होंने, twenty four, twenty four story की प्लानिंग करी थी, लेकिन आज हमारे पास ओनली ट्वेंटी फोर ही कंप्लीटेड पोइम ये जो टेल्स हैं, ठीक है जी। और अगर मैं बात करूं तो इसमें कितने अगर मैं बात करूँ इसमें कितने उसने स्टोरी बताई है, इसमें बताई है जी ट्वेंटी थ्री ने स्टोरी बताई है। जो हमारे चौसर इसमें खुद एक एज ए करेक्टर आते हैं, ये दो स्टोरी बताते हैं। और फ़र्स्ट स्टोरी टेलर कौन होता है? वो होता है जी हमारा नाइट और लास्ट होता है जी हमारा पार्सन। ठीक है जी, इसके बारे में कितना बात करें बहुत ज़्यादा हो जाएगा। चलिए हम दोबारा से अपने क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है हमारा, देखिए जी। तो ये वर्ड किसने, ये करेक्टर्स हैं जिनकी मैं बात कर रही थी अभी, ये हमारे करेक्टर्स हैं। तो ये ये जो कोटेशन यूज करती है जी द प्रायरस, ये एक नन है, ठीक है। और ये ये हाथ पे एक ब्रोच रखती हैं, उस पे लिखा हुआ है ये ब्रो हाथ का ब्रोच। और ये फ्रेंच मतलब थोड़ा ह्यूमरस टाइप से फ्रेंच बोलती हैं। इनके पास एक डॉग भी है, मीन्स इसमें कुछ नन वाली बात नहीं है, ठीक है। एक करेक्टर होती है जी हमारी वाइफ ऑफ बाथ, इंपॉर्टेंट है जी ये। ये इसने पाँच शादी की होती है और इसके हस्बैंड का नाम एलिशन होता है। और ये बहरी भी हैं, और बहरी कैसे हुई, इनके हस्बैंड ने इसको स्लैप किया था, ठीक है। और the square ये है जी, जो नाइट आया था ना हमारा, जो फर्स्ट स्टोरी टेलर है, जो नाइट है उसके सन है। और ये मीन्स इनको सिंगिंग पसंद है, ठीक है। ये नाइट तो रॉयल है, रॉयल वॉर में हिस्सा लिया, लेकिन इनका बेटा इन जैसा नहीं है, ठीक है जी। अगर मैं बात करूं the monk की, मंक ये भी एक टाइप से इनको राइडिंग पसंद है, होर्सिंग मीन्स हॉर्स राइडिंग पसंद है इनको, ठीक है जी। तो यहाँ पे जोफ्री चौसर क्या दिखाना चाह रहा है, वो हर तबके से, हर सोसाइटी के हर तबके से उसने करेक्टर उठाया है और उनकी रियलिटी को दिखाने की कोशिश की, की है। ये इंपॉर्टेंट वर्क है जी, मस्ट रीड वर्क है, इसको पढ़ लेना एक बारी। देखिए जी हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या बता रहा है। In his introduction to the Oxford Oxford book of twenty century English verse, Philip Larkin underlines the importance of a native tradition with seen as the major poet of the modern poet. Means Philip Larkin का जो ये वर्क है the Oxford book of twenty century, इसमें किसको इसने मॉडर्न पोइट बोला है? ये है जी हमारे ऑप्शन सी थॉमस हार्डी। चलिए जी हमारा नेक्स्ट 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 क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ जी, ये फिलिप लार्किन के देख लीजिए अदर वर्क्स हैं। वर्क्स क्या, वो जो पीछे वाली थी, जो जहाँ पे पीछे क्वेश्चन में डिस्कस किया गया था हमारा, ये जी, ये भी एक कलेक्शन ऑफ पोइट्री है, ठीक है जी। कलेक्शन ऑफ पोइट्री क्या होता है, नहीं वो उसमें बहुत सारी पोइम्स का कलेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो ये भी कलेक्शन ऑफ पोइट्री है, इसको ज़्यादातर इसने इसी चीज इसी चीज़ों पे लिखा है। चलिए जी हम नेक्स्ट देख लेते हैं। हाँ, अदर पोइट्री कलेक्शन है जी, ये नॉर्थ सीप है जी, इनकी एक एक लेस डिसीव्ड है, विटसन वेडिंग है और हाई विंडोज है। जो विटसन वेडिंग में है इसमें थर्टी टू पोइम्स हैं, ये सभी कलेक्शन ऑफ पोइट्री पोइम्स हैं, ठीक है। लेस डिसीव इंपॉर्टेंट है, इसकी डेट इंपॉर्टेंट है जी, ठीक है। ये इसकी फर्स्ट डेब्यूट कलेक्शन है। चलिए जी यहाँ से इतना ही, हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Please subscribe our channel and share with your friend and like, और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे से आगे सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और मेरा हौसला बढ़े। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है जी, बहुत टाइम लगता है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल और शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसे फिर मोटिवे मोटिवेशन आता है अगर आप लाइक करते हो, कमेंट करते हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। देखिए जी, हम अपना क्वेश्चन पे आते हैं। Philip Sidney defended poetry against such description of it, the mother of life, mother of lies and the nurse of abuse. His aim argument, his main argument here. जो फिलिप सिडनी है जी, हमारे एलिजाबेथन राइटर हैं, ये डिफेंड करते हैं पोइट्री को। किस वर्क में करते हैं? इनका एक है एपोलॉजी फॉर पोइट्री, वहां पे ये डिफेंड करते हैं पोइट्री को, ठीक है। क्या कहते हैं, किसके खिलाफ करते हैं, मीन्स, चलिए मैं इसके बारे में अच्छे से डिस्कस कर लेती हूँ। चलिए जी, ये क्या होता है जी, फिलिप सिडनी होते हैं जो, इनका एक वर्क होता है एपोलॉजी फॉर पोइट्री, ठीक है। मैं इसमें शॉर्ट टर्म में लिख देती हूँ, आप बस मेरी जो मैं बोल रही हूँ उसको सुन लेना और आप नोट करते जाना। फिलिप सिडनी का वर्क है जी एपोलॉजी फॉर पोइट्री, और ये किससे इंस्पायर्ड है, मीन्स किसको रिप्लाई है, ये है जी हमारा स्टेफन गोसन, ठीक है। इनका एक वर्क था school of abuse, school of abuse, ठीक है, इनको रिप्लाई किया है इसने। इसमें स्टीफन गोसन ने क्या किया था, इन्होंने जो प्लेटो होते हैं हमारे, जो क्रिटिसिज्म के राइटर हैं हमारे प्लेटो, उसकी जो वर्क है उसको मीन्स सही ठहराया था, ठीक है, उसकी हर बा, बात का फेवर किया था। तो ये फिलिप सिडनी को लगा नहीं ये गलत है, तो इसने इस जो वर्क है अपोलॉजी फॉर पोएट्री में इनको रिप्लाई किया। वहां पे प्लेटो ने क्या बोला हुआ है, मीन्स एक इनडायरेक्टली प्लेटो को रिप्लाई है जी अपोलॉजी फॉर पोएट्री। वहां पे प्लेटो क्या बोलता है, पोइट्री मीन्स इमोरल है, इनको देश निकाला दे देना चाहिए, पोइट्री मदर ऑफ लाई है, पोइट्री मतलब हमें भटकाव देती है, इमेजिनेशन की ओर लेके जाती। जिन जिन क्वेश्चन का इन्होंने वहां पे आंसर दिया था, मीन्स जो जो बातें उठाई थी उसका आंसर फिलिप सिडनी ने दिया है, ठीक है जी। आप समझ चुके होंगे स्टेफन गुसन का क्या रोल है यहाँ पे और प्लेटो का क्या रोल है, ठीक है। और ये पब्लिश हुई है 1595 में, ठीक है जी। देखिए हम अपने दोबारा से क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्या है जी, तो वो कि क्यों बोलता है पोइट्री को, पोइट्री को कैसे डिफेंड करता है, वो बोलता है कि पोइट्री इसने किसी कोई मतलब वादा नहीं किया है हमें सच्चाई दिखाने का, इस टाइप से बोलता है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा बनेगा जी, the option B is the right. The poet can not lie because he is not claiming to tell us the truth, ठीक है। मीन्स वो पोइट्री झूठ नहीं बोल रही, झूठ तो कोई तब बोलेगा ना जब उसने वादा किया हो, वो तो अपने अकॉर्डिंग चल रही है, ठीक है, रियलिटी दिखाने की बात ही नहीं कर रही, तो इस टाइप से बात करता है ये। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन क्या बता रहा है, Chapter third of Oliver Twist, Charles Dickens का वर्क है जी। Opens with a narrational remark about Oliver being punished for the commission of impious and profane offence offence of asking for more. ठीक है, जो ये आस्किंग फॉर मोर क्या मांग रहा था, ये क्वेश्चन में पूछा गया, वो क्या मांग रहा था, किसके लिए ओलिवर ट्विस्ट को पुनिश किया गया है। तो इसमें ओलिवर ट्विस्ट कौन होते हैं जी? हाँ जी चलिए देख लीजिए, ये ये ओलिवर चार्ल्स डिकिंस का वर्क है, ये जी ओलिवर ट्विस्ट। तो क्या होता है ये, इसका सबटाइटल भी देख लीजिए। क्या होता है जी इसमें ओलिवर ट्विस्ट चार्ल्स डिकिंस का वर्क है। इसमें ये जो ओलिवर ट्विस्ट होता है ना, ऑर्फन होता है, मीन्स अनाथ होता है। इसको एक फिगन होता है जी यहाँ पे, ये जो दिखाए गए हैं फेगन, और एक होता है ओल्ड डोगर होता है जी, डो, एक मिनट, कौन कौन होते हैं, फेगिन और डोगर, और ये ओलिवर ट्विस्ट खुद है। ये ओलिवर ट्विस्ट एक दिन इसको, इस डोगर को मिलता है और ये इसको फैगिन के पास लेके जाता है। ये कौन है? ये तो है जी पिक पॉकेटर, वो जो छोटी मोटी चोरियां करते हैं, जेब काटने वाले। और ये फैगन क्या है, इनका बॉस है, ठीक है, मीन्स ये क्राइम की तरफ धकेल देता है इसको। तो ओलिवर ट्विस्ट है ना, एक सोशल रिफॉर्मर भी देखा गया है, वो है ना उनके हर वर्क में कुछ ऐसा, ऐसी मैसेज देने का कोशिश किया गया है वो कि भाई इनमें कुछ सोशल रिफॉर्म आना चाहिए। और जो मिडिल क्लास के जो लो लो पुअर फैमिली होती हैं या फिर जो बच्चे होते हैं उन, उनके ऊपर कैसे अत्याचार हो रहे हैं, उनको कैसे वार हाउस में, वर्क हाउस में लगाया जा रहा है। जो ये ओलिवर ट्विस्ट है, इसका वर्क हाउस में जन्म होता है जी, इसके फादर मदर का कुछ नहीं पता, मीन्स एक स्लम में जो बच्चे रहते हैं उनकी लाइफ दिखाने की कोशिश की है। इनका एक वर्क है जी चार्ल्स चार्ल्स डिकिंस का है, ओलिवर ट्विस्ट है, और एक our mutual friend है, ग्रेट एक्सपेक्टेशंस हैं, a tale of two cities हैं, ठीक है जी। और ठीक है, आप इनको रीड कर लेना, ये जितने भी मैंने नाम लिए मस्ट रीड वर्क हैं जी इनके सब इनके, ठीक है। अपने क्वेश्चन पे आते हैं हम, देखिए जी, तो हमारा क्वेश्चन क्या बनेगा, तो वो किसके लिए, किसके लिए बोल रहा था, किस किस चीज़ के लिए आस्क कर, किस चीज, किस चीज़ की मांग कर रहा था, ये, ये ओलिवर ट्विस्ट होता है, ये खाने के लिए मांग कर रहा था क्योंकि इसको खाना चाहिए था, इसलिए इसको पुनिशमेंट दे दी जाती है, food to eat, option B is the right. चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखिए जी हमारा सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, Edmund Spenser Epithalamion is a carefully structured poem carrying corresponding to, ये इसका जो एडमंड स्पेंसर स्पेंसर है जी, ये भी हमारे एलिजाबेथन पोइट है, ठीक है। तो इसमें बता रहे हैं जो इसका एपिथैलेमियन वर्क है उसमें उसका स्ट्रक्चर पूछा हुआ है, ठीक है जी। कैसा स्ट्रक्चर है इसका, फोर्टीन स्टेंजा है और टू एक ही ब्राइडल सॉन्ग है जी, ठीक है। चलिए मैं इसके बारे में थोड़ा बता देती हूँ।
एक मिनट यहीं पे बताना पड़ेगा क्या होता है जी, ये जो एक होता है इनका पैराथैल्मियन, ठीक है, एक इपिथैल्मियन। पैराथैल्मियन क्या होता है, ये होता है जी इनका पैराथैल्मियन, ठीक है, एक एपिथेल। ये खुद की मैरिज के को सेलिब्रेट करने के लिए लिखा है इन्होंने। जो एलिजाबेथ डॉयल थी इनकी वाइफ एडमंड स्पेंसर की, एलिजाबेथ बॉयल, उनके लिए ये सॉन्ग लिखा है इसने। और जो ये पैराथैल्मियन ये है जी ड्यूक ऑफ वोल्से, उनकी टू डॉटर्स होती हैं, उनकी मैरिज पे लिखा है। मींस एपिथैल्मियन वो होता है जो पर्सनल मैरिज के लिए लिखा जाता है, और पैराथैल्मियन वो होता है जो दूसरे की मैरिज को सेलिब्रेट करने के लिए लिखा जाता है, ठीक है जी। अगर मैं अदर वर्क्स की बात करूं एडमंड स्पेंसर के, एमोरिटी है जी, कलेक्शन ऑफ पोएट्री इंपॉर्टेंट है जी, और है सेफर्ड्स कैलेंडर है जी, फेरी क्वीन है, वो एस्ट्रोफेल है जो फिलिप सिडनी की पे लिखी हुई एलिजी है। ध्यान से सुनना, एडमंड स्पेंसर ने एस्ट्रोफेल लिखी है और फिलिप सिडनी ने एस्ट्रोफेल एंड स्टेला लिखी है। और कनेक्शन क्या है, कंफ्यूज मत होना, जो स्पेंसर का एस्ट्रोफेल है वो फिलिप सिडनी के ऊपर लिखी गई है एज ए एलिजी, मीन्स उसकी डेथ सॉन्ग, उसके जब उसकी वो डेथ हो गई थी, उसकी डेथ को, उसकी डेथ के ऊपर लिखा गया है ये एस्ट्रोफेल, ठीक है। आप समझ चुके होंगे I think. चलो मैं एक बार और रिपीट कर देती हूँ। जो एडमंड स्पेंसर है उनका है एस्ट्रोफेल और फिलिप सिडनी का एस्ट्रोफेल एंड स्टेला, ठीक है। उसकी एक पोएट्री कलेक्शन है फिलिप सिडनी की, और इसकी एक एलिजी है। और एलिजी किसकी, एडमंड स्पेंसर का जो एस्ट्रोफेल है वो किसकी डेथ के ऊपर एलिजी है, फिलिप सिडनी के, ठीक है। आप थोड़ा रिपीट करके देख लेना, मैंने कोशिश की समझाने की और मेरे को लगता है आप समझ चुके होंगे। देखिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओ मैंने आंसर बता दिया, हाँ जी। The option हमारा कौन सा बनेगा, option C is the right. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा सेवन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। मैं रिपीट करती हूँ ना, आ, कई बार जब पब्लिकेशन डेट आ जाती है या फिर जैकोबिन ईरा भी मैंने डिस्कस किया है तो उनका टाइम पीरियड इंपॉर्टेंट बताती हूँ, ऐसे पूछ लेते हैं जी उनको, ठीक है। और ये बहुत ईजी चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा ईजी चीज़ें होती हैं जो सब सोचते हैं ये नहीं क्वेश्चन में पूछी जाएंगी ये, लेकिन पूछ ले, पूछ लिया जाता है। तो ये हमारा, चलिए हम इनके बारे में देख लेते हैं हल्का सा। ये है जी हमारा, इनको पढ़ लेना, देखिए जी इनको पढ़ लेना। हमारा ओल्ड इंग्लिश पीरियड होता है सबसे पहले, फिर मिडल आता है, रेनेसां आता है, और ये फिर इसके बाद जैकोबियन पीरियड पीरियड आता है। इनकी डेट याद कर लेना सबकी। और एलिजाबेथन को यहाँ पे ट्यूडर बोला गया, क्यों बोला गया है ट्यूडर पीरियड? क्योंकि ये जो एलिजाबेथ थी ट्यूडर डायनेस्टी से बिलोंग करती थी और इनके फादर थे Henry, Henry seventh, Henry seventh, ठीक है जी, इनके फादर थे हेनरी सेवन्थ। और जो, जो ट्यूडर थे और इन्होंने जो, जो लास्ट वार ऑफ रोजेज है वो जीती थी, और उसके बाद ट्यूडर डायनेस्टी हमारी वार ऑफ रोज है, एक चौसर एज में आती है war of age, Henry four जी जाते हैं और ट्यूडर डायनेस्टी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। आप समझ चुके होंगे एलिजाबेथन को ट्यूडर एज क्यों बोला जाता है। चलिए जी हम क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा कौन सा होगा जी, देखिए ध्यान से, विक्टोरियन पीरियड, जैकोबियन नहीं, जैकोबियन तो एलिजाबेथ के बाद आता है ना, मैंने अब टाइम पीरियड भी डिस्कस किया। हमारा ऑप्शन सी इज है, सी इज द राइट। चलिए जी हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं नेक्स्ट पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? That woman's day were spent in ignorant goodwill, her night in argument until her voice grew shrill. ये जो पोइट्री की जो लाइन्स हैं जी, डब्ल्यू बी ईट्स हैं, उनका एक वर्क है एस्टर नाइनटीन सिक्सटीन, ठीक है। इसमें पोइट किसको रेफर कर रहा है, किसको, किसके लिए बोल रहा है, ये वुमेन कौन है, ठीक है जी। ये जो, हम, जो डब्ल्यू बी ईट्स हैं, चलिए मैं यहीं पे बता देती हूँ, जो डब्ल्यू बी ईट्स हैं इनकी एक लवर होती है मोड, मोडगोने, ये होती है जी इनकी लवर, ठीक है। पर इनकी शादी किसी और से हो जाती है, ठीक है। <clears throat> तो क्या होता है, <clears throat> सबसे पहले मैं ये समझ, हम ये समझते, समझ लेते हैं ये ईस्टर 1916 है क्या, ये क्या है जी, ये मतलब आयरिस, ये आयरिस है एक राइटर। आयरलैंड में क्या होता है, जो इंग्लैंड ने हर जगह अपना कब्जा किया हुआ था, ये कॉलोनाइजेशन में विश्वास, विश्वास कर, जैसे हम गुलाम बनाए थे इसी टाइप से आयरिस, आयरलैंड भी इनके गुलाम था। तो यहाँ पे भी एक स्वतंत्रता आंदोलन चलता है, रिवोल्यूशन होती है, और तो क्या होता है ये अनसक्सेसफुल होता है, लाइक हमारा 1857 की बात ही। तो क्या यहाँ जितने भी रिवोल्यूशनरी होते हैं उनको फांसी दे दी जाती है, मीन्स उसको बहुत सबको पनिशमेंट दी जाती है, तो सबको ये प्रेज करता है। लेकिन एक मैन आते हैं यहाँ पे जो इसके हस्बैंड होते हैं मोड गोने को, उनको क्रिटिसाइज करता है, उनको ये लाइक नहीं करता, ठीक है जी। और फिर इस वजह से ये मोड गोने के लिए ये लाइन यूज कर रहा है, ठीक है। और हर हर रिवोल्स, हर जो क्रांतिकारी होता है उसके बारे में इसके विचार अच्छे हैं, सिंपैथी दिखाता है और डिस्कस कर रहा है, लेकिन उसके प्रति ये कोई सिंपैथी नहीं दिखाता। तो हमारा option A is the right, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following was replaced by communicative language teaching. इनमें पूछ रहा है कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग किसका अदर मीनिंग है, मोटिवेशनल नहीं, ये तो बिल्कुल भी नहीं, सिचुएशनल, हाँ जी सिचुएशन, एक मिनट ध्यान से देखना, सिचुएशनल, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग या स्ट्रक्चरल, ये तो दोनों सेम है जी, सिचुएशनल और स्ट्रक्चरल। क्यों? स्ट्रक्चरल लैंग्वेज अप्रोच कैसी होती है, जहाँ स्ट्रक्चर को बेस माना जाता है, जहाँ रूल्स रेगुलेशन को पढ़ाया जाता है, वोकैबुलरी को का रोट लर्निंग होती है, उसको याद करवाया जाता है, मीन्स स्ट्रक्चर को महत्व दिया जाता है, आपको ग्रामर आनी चाहिए इस टाइप से। और सिचुएशन, सिचुएशनल लर्निंग भी कुछ इस टाइप की होती है, वो बोलते हैं आपको ये थोड़ा ग्रामर की वो स्ट्रक्चर तो पता ही होनी चाहिए, लेकिन एक सिचुएशन में जाके थोड़े उसकी प्रैक्टिस भी करनी चाहिए स्पीकिंग की। तो ये, लेकिन कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग क्या होता है, सिर्फ बोलचाल में हमें लैंग्वेज आनी चाहिए, ये मीनिंग पे फोकस करते हैं, ठीक है जी, ये मीनिंग पे फोकस करते हैं, ठीक है। ये स्ट्रक्चर को, जो स्ट्रक्चर है इसको, इसकी मनाही करते हैं, तो ये नेचुरल है जी। हमारा ऑप्शन कौन सा बनेगा? Option C is the right. चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ जी, ये देख लीजिए आप, ये आप पढ़ लेना एक बारी, ये मैं बता चुकी हूँ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए जी, हमारा टेंथ क्वेश्चन क्या, to whom does Francis Bacon after the following piece of advice, किसको ये एडवाइस दे रहा है? Let him squander himself from the company of his countryman and diet in the such place where there is good company of nation. Let him upon his remorse pro, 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 procure recommendation to some person of quality reside in the place where the, तो ये कहाँ पे बोल रहा है ये वर्क, ये इसमें जो फ्रांसिस बेकन है एक इसका ऐसे होता है द ट्रेवलर, ठीक है जी, ऑप्शन हमारा यही बनेगा। तो ये ट्रैवलर में ये बातें उसके लिए ही बोल रहा है, ठीक है। ये इस क्वेश्चन से इतना ही। फ्रांसिस बेकन, वो चलो इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो इनको फादर ऑफ मॉडर्न साइंस भी बोला जाता है, और इनको फ्रांसिस बेकन के अदर वर्क्स हैं जी, एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग है, और इसके बहुत सारे ऐसे हैं of truth, of learn education, इस टाइप से बहुत सारे इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जी, इनको देख लेना। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए जी हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, in his masterpiece of the laws of ecclesiastical polity Richard Hooker, ये जो इनका वर्क है जी ecclesiastical polity, affirm that three fold cord not quickly broken. क्या बोला? Three fold cord not quickly broken. ये इस लाइन का मतलब क्या है, जो, जो कॉर्ड होती है रस्सी, रस्सी को जब थ्री फोल्ड दिया जाता है वो इतना इजी से नहीं टूट सकती। अगर हम अलग अलग करके तोड़ना चाहें तो वो टूट जाएगी, लेकिन अगर उसको इकट्ठा करके फिर तोड़ने की बात करें फिर नहीं टूटेगी। तो ये किसके बारे में बात की गई है यहाँ पे, हिस पे, तो किसको रेफर करा, वो थ्री फोल्ड कॉर्ड क्या है, तो ये बता रहा है जी, एक मिनट, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट की बात कर रहा है, तो इनमें से कौन सा नहीं है जी, कम्युनिटी नहीं है, ये तीनों हैं, मीन्स अपना आंसर तो होगा सी। लेकिन थ्री फोल्ड कोड को अगर पूछ लिया जाए तो ये है जी हमारे, इन्होंने बोला ट्रेडिशन, स्क्रिप्चर एंड रीजन, इनको, इन्होंने इनको थ्री फोल्ड कोड बोला है, ठीक है जी, और ये नहीं है जी, ये हमारा ऑप्शन। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए जी हमारा ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Beneath them sit the aged man, wise guardian of the poor, then carries the carries pity, lets lest you drive an angel from your door. These uh, concluding line of William Blake Innocence poem called Holy Thursday allude to bib- biblical passage, identify the passage. जो विलियम ब्लेक होते हैं जी, इनका एक सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस है, ये मैं पहले भी बताया है मैंने। सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस एक वर्क है, उसमें मीन्स कलेक्शन ऑफ पोइम्स है। उसमें जो है ये होली थर्सडे नामक एक बुक मीन्स पोइम आती है, तो उसमें किसके लिए बोली है ये लाइन, क्यों बोली है, ठीक है जी। तो इसका मीनिंग पूछ रहे हैं ये क्या है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं होली थर्सडे की, तो ये है जी होली थर्सडे, ठीक है। ये आप पिक्चर देख ली लीजिए, ये है होली थर्सडे। और क्या स्टोरी होती है जी इसकी, इसमें क्या होता है, होली थर्सडे होता क्या है, होली थर्सडे वो, वो दिन होता है जब ये जीसस क्राइस्ट से रिलेटेड कोई डे होता है और इसमें जो चर्च में एक फीस्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है। और वहाँ पे क्या होता है, जो ऑर्फन होते हैं ना, ये बच्चे दिखाई दे रहे हैं यहाँ नीचे, जो ऑर्फन, जो अनाथ बच्चे हैं वो जाते हैं वहाँ पे और सेलिब्रेशन वगैरह कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है जी। तो ये इनको बता दिखाने की कोशिश की गई है इस होली जो थर्सडे है इसमें कि वो कैसे जा रही हैं, वो बच्चे कलरफुल ड्रेसेस पहनी हुई हैं उन्हें, उन्होंने इस टाइप से बातें कर रहा है, ठीक है। इतना ही, यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बस आप ये इसका याद कर लेना। होली थर्सडे विलियम ब्लेक की पोइट्री है और क्या मैसेज देना चाहता है, ये मैसेज देना चाहता है कि हमें अपने डोर पे अगर कोई आता है तो उसको मीन्स उसको बैनिश नहीं करना चाहिए, उसको प्यार से बोलना चाहिए। हमें नहीं पता किस रूप में हमारे घर पे एंजल आ जाए। ये क्या, then carries pity lest you drive an angel from your door, कहीं तुम एक एंजल को अपने दरवाजे से ना भगा दो। तो हमारा ऑप्शन क्या बनेगा जी, देखिए जी ध्यान से, कौन सा ऑप्शन बनेगा जी, बी not for गुल टू, हाँ जी, the option D is the right, ठीक है जी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा फोर्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, डायरेक्ट मेथड और लैंग्वेज टीचिंग इन्वॉल्व्स। ये मेथड्स भी देखिए जी, इसमें दो मेथड, दो क्वेश्चन आए हैं, मतलब टीचिंग ऑफ लैंग्वेज पे, ये भी हमारा मस्ट रीड टॉपिक है, टीचिंग ऑफ लैंग्वेज। कि, कितने टाइप्स की कितने टाइप से हम लैंग्वेज को सिखा सकते हैं, डायरेक्ट है, स्ट्रक्चरल है, एस एल टी है, इस टाइप से। तो डायरेक्ट, डायरेक्ट मेथड क्या कहता है, कौन सा ट्रू है इसके बारे में। The use of target language, हाँ जी डायरेक्ट से पता ही चल रहा है, जो आजकल हमारे स्कूल में यूज़ कर रहे हैं, स्कूल में ऐसा ही होता है ना, बच्चे को ऐसा बोला जाता है आप इंग्लिश में बोलो चाहे कुछ भी बोलो, चाहे गलत बोलो। रिपीटेशन ऑफ एक्सरसाइज, क्या एक्सरसाइज की रिपीटेशन, हाँ जी रिपीटेशन होती है। लिंग्विस्टिक करेक्टनेस, हाँ जी इस पे भी कंसंट्रेट करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं, प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं होती जी, ये प्रॉब्लम सॉल्विंग तो स्ट्रक्चरल में आ जाती है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन क्या बनेगा जी, यहाँ पे देखना A B C, C option is the right, ठीक है जी। तो आप समझ चुके होंगे डायरेक्ट मेथड क्या होता है, मीन्स सीधा डायरेक्ट उसी लैंग्वेज में बोला जाए जिस लैंग्वेज को हम सीखना चाहते हैं। अगर हम हिंदी सीखना चाहते हैं तो हम, हमें सिर्फ हिंदी लैंग्वेज यूज़ करनी है। अगर हम इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में ही बात की जाए और बार बार उसकी प्रैक्टिस की जाए, रिपीटेशन किया जाए और हमारी लिंग्विस्टिक करेक्टनेस भी होनी चाहिए, हमारी प्रोनाउंसिएशन करेक्ट होनी चाहिए। चलिए जी हम लास्ट और फिफ्टींथ क्वेश्चन पे आते हैं।
In which of the following works does the narrator proclaims either I am nobody I am the nation ये पूछ रहा है, ये जो लाइंस हैं, किसकी लाइन है, किसने बोली है, किसके वाक में आई है। देखिए जी, हम इसके बारे में हल्का सा देख लेते हैं। ये जो, एक मिनट क्वेश्चन पे आता है दोबारा से। ये जी जो हमारे डेरेक वॉलकॉट है, इनका एक द स्कूनर फ़्लाइट है, वहाँ पे आती हैं ये लाइन। और ये क्या है जी हमारा एक वर्क ये यहाँ पे ना थोड़ा मिथ ऑफ़ आइडेंटिटी है, ये लाइन से ही हमें पता चल रहा है। Means I am nobody I am the nation means अपने बारे में कंफ्यूजन होना। कई बार हम सोचने लगते हैं कि आइडेंटिटी क्राइसिस होता है ना कई बारी, मैं इस दुनिया में क्यों आया हूँ, मैं मैं उधर का भी नहीं हूँ। मीन्स जैसे अफ्रीकन लिटरेचर में होता है, ये, या जो अंग्रेज़ों के गुलाम रहे हैं ना जो कंट्रीज़, वहाँ पे इस टाइप के नॉवल आते हैं उभर के। मीन्स क्या होता है, वो उनकी जो रेस होती है मर्ज हो जाती है। कई बार कैसे क्या होता है, उसके पेरेंट्स एक वाइट मैन होते हैं और एक ब्लैक, ठीक है, उनको पता ही नहीं चलता मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ, या फिर हम कहीं जो राइटर है या फिर कोई भी मैन है कहीं पे रहने चला गया तो उसको यही नहीं पता मैं अपनी नेटिव लैंड से बिलोंग करता हूँ या मैं यहाँ का होके बन गया हूँ। तो यह है जी मिथ ऑफ़ आइडेंटिटी, यहाँ जो यहाँ पे अप्लाई करने की कोशिश की गई है, ये लाइन भी दिखाती हैं, ठीक है जी। चलिए ये पढ़ लेते हैं हम। ए रस्टी हेड सेटर विद, ये लाइन है जी इसमें, एक मिनट, ये इसकी लाइंस हैं जी, इनको पढ़ लेना, ठीक है। ये यहाँ पे बता, बता रहा है आई हैव डच निगार, ये कैरेबियन राइटर है जी हमारे Derek Walcott. English in me either I am D, means English मेरे अंदर है लेकिन मैं फिर भी एक निगार हूँ। कैरेबियन, कैरेबियन क्या होता है, अफ्रीकन, ठीक है जी, वहाँ से हैं, ये अफ्रीकन राइटर है, ठीक है। आज का मैं वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है जी, ठीक है। अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए। आज की मैं वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ। Thank you.